यूपी को लगातार चौथी बार कार्यवाहक पुलिस महानिदेशक मिला है। यूपी के विशेष पुलिस महानिदेशक प्रशांत कुमार को राज्य का नया कार्यवाहक पुलिस महानिदेशक नियुक्त किया गया है और आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि प्रशांत कुमार यूपी के नए डीजीपी होंगे। इससे पहले वो विशेष पुलिस महानिदेशक के पद पर आसीन थे। वो विजय कुमार का स्थान लेंगे जो आज रिटायर हो रहे हैं। कुमार यूपी के लगातार चौथे कार्यवाहक डीजीपी होंगे। उधर इस मामले में सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव ने सोशल मीडिया एक्स पर टिप्पणी कर कटाक्ष किया है। उन्होंने लिखा है कि एक बार फिर यूपी को कार्यवाहक डीजीपी मिलने वाला है। जनता पूछ रही है कि हर बार कार्यवाहक डीजीपी बनाने का खेल दिल्ली और लखनऊ के झगड़े की वजह से हो रहा है या फिर अपराधियों के संग सत्ता के साठगांठ के कारण। तो कार्यवाहक पोस्टिंग जो है वो लगातार यूपी में बरकरार है, जिसको लेकर अब समाजवादी पार्टी एक बार फिर से एक्स पर बीजेपी पर हमलावर नजर आई है। तो अब प्रशांत कुमार को नई कमान सौंपी गई है। कार्यवाहक डीजीपी के तौर पर एक बार फिर से प्रशांत कुमार काम करने वाले हैं, लेकिन अब लगातार इस मसले पर भी सियासत हो रही है क्योंकि 18 महीने से लगातार कार्यवाहक डीजीपी पर ही यूपी की पूरी जिम्मेदारी है। और अब सवाल सत्ता पक्ष से है कि क्या हमारे यूपी पुलिस में कोई इतना सक्षम नहीं है, क्यों हर बार यूपी को कार्यवाहक डीजीपी ही मिलता है? यह सवाल बहुत बड़ा है जो कि लगातार अब सत्ता पक्ष से भी पूछा जा रहा है। खबरों का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Prime TV.